कथा सुधा, भाव भरी कहानियों का सागर, जिसकी लहरें कभी मुस्कुराहट सजाएँगी तो कभी आँखें नम कर जाएँगी। सामाजिक सरोकार से लेकर परिवार तक की होंगी बातें, कुछ मनोरंजन होगा तो कुछ सीख भी मिल जाएगी। हर बार नई अनसुनी कहानी की अलग अंदाज में होगी बयानी। कहानी की मौलिकता बनाए रखते हुए श्रोताओं के लिए कार्यक्रम रोचक और सुगम हो, इसलिए कहानी में थोड़े बहुत बदलाव किए गए हैं। आशा है आपको कथा सुधा में डूबना अच्छा लगेगा।
कथा सुधा में प्रस्तुत है आज कहानी पटा बनेठी। हिंदी साहित्यकार भगवती चरण वर्मा की हास्य कहानी पटा बनेठी सुनने से पहले श्रोताओं आपको बता दें, पटा बनेठी क्या है। बनेठी लंबी लाठी को कहते हैं, जिसके दोनों सिरों पर गोल लट्टू लगे रहते हैं। इसका व्यवहार पटेबाजी के अभ्यास और खेलों आदि में होता है और इस खेल को पटा बनेठी कहते हैं। लेखक ने इस कहानी की नायिका को इस खेल में सिद्धहस्त दिखाया है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि भगवती चरण वर्मा की किस्सा गोई का शिल्प ऐसा अनूठा होता है कि घटनाएँ और पात्रों के हाव भाव हमारे सामने साकार हो उठते हैं और हास्य कहानी के पुट के कारण कहानी और रोचक हो जाती है। इस कहानी में ये बताया गया है कि दुनिया में स्त्री है, पुरुष है, यानी ये दोनों हैं और बिना एक के दूसरे का काम नहीं चल सकता। कहानी में पति पत्नी के संबंधों को अत्यंत रोचक ढंग से चित्रित किया गया है। कहानी में एक और विद्यार्थी है जिसके मनोभाव को भी दर्शाया गया है। विद्यार्थी का विवाह तय है और वो अपनी भावी सहचरी से विद्यालय के सालाने जलसे में मिलता है। उसके अप्रतिम सौंदर्य से मुग्ध होता है, उसके पटा बनेठी के प्रदर्शन से प्रभावित होता है, लेकिन उसकी बहादुरी और साहस को देखकर उसके छक्के छूट जाते हैं, घबरा जाता है और एक पत्र के माध्यम से अपने भावी श्वसुर को अपना निर्णय सुनाता है। ये निर्णय क्या होता है? क्या दोनों का विवाह होता है? जानने के लिए आइए सुनते हैं कहानी पटा बनेठी।
उस दिन मैं फंसी गया, लेकिन अगर महज इतनी सी बात होती तो मुझे इतना दुख ना होता। मुझे दुख इस बात का है कि मेरी वजह से एक बनने वाली गृहस्थी छूट गई, एक बसने वाली दुनिया उजड़ गई।
बात यूँ हुई कि मैं उस दिन घर में लड़ पड़ा था। लड़ाई किस बात पर हुई थी, ये तो इस समय याद नहीं, लेकिन हाँ लड़ाई ज़रूर थी। और प्रथा के अनुसार मैंने अपनी श्रीमती जी के तर्कों का उत्तर अपने हाथों से दिया था। मैं जानता हूँ कि मेरी ये हरकत सभ्य समाज में बुरी समझी जाएगी, लेकिन मैं ये विश्वास दिलाता हूँ कि इन अवसरों पर खुजली मेरे हाथों को नहीं होती, वो श्रीमती जी के गालों को होती है। बहरहाल मैं बरामदे में बैठकर सोचने लगा, पुरुष पुरुष है, स्त्री स्त्री है, और दुनिया में स्त्री है, पुरुष है, यानी ये दोनों हैं, और बिना एक दूसरे के काम नहीं चल सकता। तो जो कुछ है वो है, यानी यानी सिनेमा चलने का समय हो रहा है, निहायत शानदार पिक्चर लगी है, और चाय चाय अभी तक नहीं मिली। अपनी इस बेहुदा हरकत के बाद चाय का अनशन घर में करना पड़ेगा। खैर, चाय तो बाजार में किसी होटल से भी पी जा सकती है, और सिनेमा तो देखना ही है। पिक्चर का आज आखिरी दिन है। लेकिन पैसे आ, वो तो श्रीमती जी के पास है। महीने की तनख्वाह है और तनख्वाह मिलने के दिन ही वो कब्जा कर लेती हैं और फिर मुझे हर एक खर्च की कैफियत देकर उनसे पैसा मांगना पड़ता है। <laughs> मेरे लिए ये सुविधाजनक है, क्योंकि अगर तनख्वाह मेरी जेब में हो तो यार दोस्त दस पांच दिन में ही रकम वसूल कर ले जाएँ। <laughs> तो भला बताइए, उस वक्त अपनी श्रीमती जी से पैसे मांग सकता था? अभी तक आप मेरी श्रीमती जी को जानते नहीं हैं। श्रीमती जी स्त्री हैं और स्त्री स्त्री है और पुरुष पुरुष है। <laughs> लेकिन यकीन दिलाता हूँ कि मुझे उस समय पंडित त्रिवेणी लाल का आना जरा भी नहीं अखरा। पंडित त्रिवेणी लाल मेरे मित्र हैं, लेकिन ना जाने क्यों इधर कुछ दिनों से मुझे उनकी शक्ल देखते ही कुछ अजीब सी उलझन होने लगती है। वो वकील हैं, या यूँ कहिए कि वो वकील थे तो बेजाना होगा, क्योंकि आजकल वो वकील नाम मात्र के हैं। नेता और समाज सुधारक वे सबसे पहले हैं, और नेता और समाज सुधारक, इन दोनों से ही मैं बहुत घबराता हूँ, क्योंकि तन मन धन इनमें ये पहले को छोड़कर बाकी दो को वसूल करने की कोशिश किया करते हैं। यानी मन वसूल कर लेते हैं दिमाग चाट कर, और धन वसूल कर लेते हैं चंदा मांग कर।
और कभी कभी इस अपेक्षित तन को भी ऊब कर मन और धन के साथ एक चपत के रूप में देने की तबीयत होती है। <laughs> लेकिन ऐसे अवसरों पर मैंने बड़े ही संयम से काम लिया है। हाँ हाँ पंडित त्रिवेणी लाल एक महिला विद्यालय के सेक्रेटरी के रूप में समाज सुधारक हैं और हिंदू महासभा के सेक्रेटरी के रूप में नेता हैं।
नमस्कार रमेश, यार कैसे हो?
अरे त्रिवेणी, नमस्कार नमस्कार, कैसे हो? अरे कैसे आना हुआ भाई?
तुम तो जानते हो सब ठीक ठाक चल रहा है, सब बहुत बढ़िया है, सब बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है।
हम दोनों आमने सामने बैठ गए और पोर्टफोलियो से उन्होंने एक रसीद बुक निकालते हुए कहा।
हाँ रमेश, मैं इधर आया था तो सोचा तुमसे मिल लूँ, एक थोड़ा सा काम है और तुमको एक थोड़ा सा कष्ट देना था।
हाँ, हाँ, हाँ। <laughs> त्रिवेणी, ये तो मैं रसीद बुक देखकर ही समझ गया, लेकिन साफ साफ बतला दूँ, मेरे पास एक भी पैसा नहीं है। मेरी सारी अमानत श्रीमती जी के पास रहती है और वो कोप भवन में है। तो अगर उन्हें समझा सको तो उनसे दस रुपया वसूल कर लो। हाँ, एक बात ध्यान रखना, पाँच रुपया तुम ले लेना और पाँच रुपया मुझे दे देना। अरे भाई, सिनेमा जाना है। मैं जानता था कि दस रुपये क्या त्रिवेणी लाल जी मेरी श्रीमती जी से दस पैसे भी वसूल नहीं कर सकते, लेकिन मैं त्रिवेणी लाल की हिम्मत का कायल हो गया। चौखट पर खड़े होकर उन्होंने तो आवाज ही देनी शुरू कर दी।
अजी भाभी जी, अरे भाभी जी कहाँ हैं आप? अरे मैं आया हूँ त्रिवेणी लाल।
त्रिवेणी तब तक आवाज देते रहे जब तक आँसू पोंछकर, मुँह धोकर और साड़ी बदलकर श्रीमती जी बरामदे में नहीं आ गई। उनके आते ही त्रिवेणी लाल ने कहा,
भाभी जी, भाभी जी अगले सप्ताह महिला विद्यालय का सालाना अधिवेशन मनाया जाएगा, तो तो उसी के लिए मैं आपको विशेष रूप से आमंत्रित करने आया हूँ।
तो?
और ये देखिए।
जी, और आपको चंदा चाहिए इसलिए मुझे निमंत्रण मिल रहा है। लेकिन अच्छी तरह सुन लीजिए, मैं एक पैसा नहीं दूँगी। वैसे मेरा कहना तो ये है कि महिला कॉलेज बिल्कुल बेकार की चीज़ है। स्त्री को पढ़ा लिखा के क्या होगा? हाँ, क्या होगा? उससे तो पुरुषों की गुलामी करनी ही पड़ेगी, उसके अत्याचार सहने पड़ेंगे। मैं एक पैसा ना दूँगी चंदे में। हाँ, मैं कह देती हूँ, मैं जा रही हूँ।
लेकिन पंडित त्रिवेणी लाल इतनी आसानी से पराजित होने वाले व्यक्ति नहीं थे। उन्होंने कहा,
भाभी जी, अरे भाभी जी, पहले आप मेरी बात तो सुन लें, तब अपना निर्णय दें।
श्रीमती जी को बैठ जाना पड़ा।
भाभी जी, बात यूँ है, इसमें कसूर शिक्षा का नहीं है, बल्कि स्त्रियों की असहाय अवस्था का है।
पुरुष स्त्री पर अत्याचार करता है कि स्त्री निर्बल है। अगर स्त्री सबल हो जाए तो उसके रग पुट्ठे मज़बूत हो जाएँ तो फिर देखें कि कोई पुरुष स्त्री पर कैसे अत्याचार करता है। और देखिए भाभी जी, भारतीय स्त्रियों की हालत बहुत गिरी हुई है। दिन दहाड़े गुंडे उन पर प्रहार करते हैं और वो अपनी रक्षा नहीं कर पाती। और इसीलिए मैंने महिला विद्यालय में बालिकाओं के लिए व्यायामशाला खोली है।
व्यायामशाला? महिलाओं के लिए व्यायामशाला?
जी हाँ, व्यायामशाला। और यही नहीं, लड़कियों को तलवार चलाना और लाठी चलाना भी सिखाया जाएगा। रमेश, अरे सरकार से लिखा पढ़ी कर रहा हूँ, जल्दी उन्हें बंदूक और राइफल चलाना भी सिखाया जाएगा। और हाँ भाभी जी, आपको तो आना ही पड़ेगा। देखिएगा कि हम स्त्री को क्या से क्या बना रहे हैं। मजाल है कि हमारी हिंदू घर की देवियों पर अब गुंडे हमला कर सकें। हमारी वीरांगनाएँ देश का गौरव बनेंगी। हज़ारों लाखों करोड़ों लक्ष्मीबाई यहाँ पर पैदा होंगी।
इस तरह से पंडित त्रिवेणी लाल जी के लेक्चर का असर पड़ा। हम दोनों साथ साथ घर से चले। सड़क पर जाकर पाँच रुपये उन्होंने मुझे दिए और पाँच रुपये खुद लेकर उन्होंने कहा,
रमेश, देखो आना ज़रूर, तुम्हें व्याख्यान भी देना होगा। हाँ आना ज़रूर।
मेरे एक मित्र हैं। मित्र के एक सुपुत्र हैं। मित्र पहले कभी बड़े जमींदार थे, अब उनके पास बहुत बड़ा फॉर्म है और उनके सुपुत्र एमए के विद्यार्थी हैं। ये सुपुत्र मुझे बहुत मानते हैं क्योंकि साहित्य में उन्हें बहुत दिलचस्पी है और वो मुझे चचा कहते हैं। एमए का इम्तिहान देकर ये इलाहाबाद से अपने पिता के फॉर्म पर लौट रहे थे तो दो एक दिन के लिए मेरे यहाँ उतर पड़े। दो महीने बाद इनकी शादी होने वाली थी और जिस लड़की से शादी होने वाली थी वो यहाँ महिला विद्यालय में ही पढ़ती थी। और मैं समझता हूँ कि ये हजरत अपनी होने वाली बीवी को देखना भी चाहते थे, क्योंकि बात बात में इन्होंने इसका इशारा मुझसे किया था। यहाँ थोड़ा सा अपने भतीजे के संबंध में और बतला देना उचित होगा। कसरती बदन, हृष्ट पुष्ट जवान, फुटबॉल कैप्टन, और पता नहीं फुटबॉल का कैप्टन बने रहने के लिए या स्वयं में दिमाग की कमी होने के कारण ये तीन साल से एमए पास होने का नाम नहीं ले रहे हैं। बाप लखपति आदमी, वो सुपुत्र से फॉर्मिंग कराना चाहते थे। लिहाजा उन्हें भी इस बात की चिंता नहीं थी कि बेटा इम्तिहान पास करे ही। कह दिया करते थे, अभी खेलने खाने की उम्र है, कर लेने दो मौज, आखिरकार करनी पड़ेगी खेती ही।
महिला विद्यालय के सालाना अधिवेशन के दिन श्रीमती जी, मैं अपने बच्चों और नौकर के अपनी समझ में दस रुपया देने वाली सम्मानित महिला की हैसियत से दोपहर के बाद ही महिला विद्यालय में पहुँच गई। निर्धारित समय पर मैं भी अपने भतीजे के साथ वहाँ पहुँचा और हम दोनों सबसे आगे बैठाए गए। कार्यवाही आरंभ हुई वंदे मातरम के गान के साथ, फिर व्याख्यान हुए। मुझे भी व्याख्यान देना पड़ा। अब लड़कियों के व्यायाम का प्रदर्शन शुरू हुआ। दंड बैठक, डंबल, मुदगर, सभी तरह की कसरतें हुई। उपस्थित महिलाओं और पुरुषों ने हर्ष से तालियाँ पीटी। मेरे भतीजे ने मुझसे कहा, चचा, वाकई हिंदुस्तान में बड़ी तरक्की हो रही है। भतीजे की बात तो मैंने सुनी, लेकिन मैं खामोश रहा। इतने में ही दो लड़कियाँ हाथ में लाठियाँ लिए हुए स्टेज पर आ गईं। चारों तरफ़ सन्नाटा फैल गया और लाठियाँ चलने लगी। किस ज़ोर के साथ वार हो रहे थे और किस सफ़ाई के साथ वार बचाए जा रहे थे। चारों तरफ़ वाह वाह हो रही थी, लोगों की सांस ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे, और मेरे भतीजे बड़े गौर से ये द्वंद्व युद्ध देख रहे थे। बीच बीच में बड़े जोश के साथ शाबाश, वो मारा, खूब बचाया के नारे भी लगाते जाते थे। मैंने एक आध बार उन्हें टोका भी कि इतना शोर ना करें, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, वाह चचा, आज तबीयत खुश हो गई। इस खुशी को ज़ाहिर करने से कोई मुझे कैसे रोक सकता है। व्यायाम प्रदर्शन समाप्त हो गया। तालियों की गड़गड़ाहट के साथ स्टेज पर पर्दा गिरा। अनाउंसर ने पुकारा, अब सांस्कृतिक कार्यक्रम होगा, पाँच मिनट तक आप लोग प्रतीक्षा कीजिए। लेकिन मैं अपने भतीजे की याददाश्त की दाद देता हूँ। इस प्रदर्शन के उत्साह और उमंग में उन्हें यह बात नहीं भूली कि उनकी भावी पत्नी महिला विद्यालय में पढ़ती है और उसे देखना उनका मुख्य उद्देश्य है। पर्दा गिरते ही उन्होंने मुझसे कहा, चचा, अब पता लगाया जाए अपनी होने वाली के संबंध में। ज़रूर, अभी पाँच मिनट का वक्त है, <laughs> मैंने कहा। इस बीच में लड़कियों का एक गिरोह स्टेज से उतरकर दर्शकों की कुर्सियों के पास आकर खड़ा हो गया। एक लड़की जो पिछले पटा बनेठी के प्रदर्शन में भाग लेकर आई थी, पास में ही खड़ी थी। उसकी लाठी अब भी उसके हाथ में थी। हृष्ट पुष्ट लंबी सी लड़की, रंग सुनहरा, आँखें बड़ी बड़ी, चेहरे पर भरपूर स्वास्थ्य की लाली। भतीजे ने उससे पूछा, आपके विद्यालय में माया नाम की कोई लड़की बीए में पढ़ती है? वो लड़की तनकर खड़ी हो गई और उसने अपनी लाठी कस कर पकड़ते हुए कहा,
जी हाँ मैं ही हूँ महामाया।
आपको मैं नहीं पहचानती। कहिए, आपको मुझसे क्या काम है?
वाह रे मेरे भतीजे, किस खूबी के साथ उन्होंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, आपके भाई प्रभानाथ जी का मैं मित्र हूँ, आपके गुण गाते वो नहीं आगाते, इसीलिए आपके दर्शन करने की इच्छा हो गई।
तो अब आपने कर लिए मेरे दर्शन। मेरे भाई की आप जैसे लोगों से दोस्ती है, इसका मुझे दुख है। अब की जब मुझे मिलेंगे तब उन्हें आड़े हाथों लूँगी।
और वो वहाँ से हट गई। इस प्रदर्शन से लौटकर पहला काम जो मेरे भतीजे ने किया वो एक पत्र लिखना था, जो अपने होने वाले ससुर के नाम लिखा गया था। पत्र लिखकर उन्होंने मुझे दिखाया। पत्र इस प्रकार है। महोदय, पहले मैं आपको अपना थोड़ा सा परिचय दे दूँ, फिर मैं काम की बात लिखूँगा। आपने मुझ पर बड़ी कृपा कर कर मुझ नालायक को, क्योंकि एमए में तीन साल से मैं फेल हो रहा हूँ, अपना दामाद बनाने का निर्णय किया है। दो महीने बाद मेरा विवाह होने वाला है, तो इतना परिचय काफी होगा। इतना और बतला दूँ कि मैं हृष्ट पुष्ट तंदुरुस्त आदमी हूँ। मेरी ऊंचाई पांच फुट ग्यारह इंच है और मैं अपनी यूनिवर्सिटी में फुटबॉल का कप्तान हूँ। यहाँ तक ये बतला देना अनुचित ना होगा कि मैं काफी बिगड़ेल और गुस्सैल भी हूँ। फुटबॉल फील्ड पर खेल के समय अक्सर विपक्षियों के साथ मेरी घूसेबाजी हो जाया करती है और कभी-कभी तो दो चार के लिए मैं अकेला ही काफी साबित होता हूँ। मुझे यहाँ महिला विद्यालय में आपकी सुयोग्य सुपुत्री के दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और वो अप्रतिम सुंदरी है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ। लेकिन कल ही मुझे आपकी सुपुत्री के पटा बनेठी के हाथ देखने को मिले और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उसकी बहादुरी और उसके साहस से मेरे छक्के छूट गए। अब मैं काम की बात पर आता हूँ। मैंने बहुत गौर किया, मैं अपने आप को आपकी सुपुत्री का धर्मपति बनने के सर्वथा अयोग्य पाता हूँ। इसका कारण भी मैं आपको बतला देना उचित समझता हूँ। मैंने कहा ना कि मैं आदमी गुस्सैल हूँ और आ, हाथ छुट भी, लिहाजा आपकी सुपुत्री से मेरा झगड़ा कभी ना कभी अवश्य होगा और ऐसी हालत में मेरा हाथ भी अपनी आदत के अनुसार छूटेगा। यहाँ मैं ये भी बतला दूँ कि मैंने जिंदगी में लाठी कभी नहीं चलाई। पटा बनेठी के हाथों से मैं अपनी रक्षा किसी हालत में नहीं कर सकता। और ये भी जानता हूँ कि आपकी वीर और बहादुर सुपुत्री अपनी शिक्षा का उपयोग अवश्य करेगी, लिहाजा उसकी लाठी और पटा बनेठी के हाथों से मेरी खोपड़ी सुरक्षित नहीं रह सकती।
सुधार घर से ही शुरू होते हैं और बाहर के गुंडों की खोपड़ी तोड़ने के पहले उसे घर के अंदर वाले गुंडे की खोपड़ी तोड़ने का मौका मिलेगा। और आ, आप समझ ही सकते हैं कि अपनी खोपड़ी तोड़वाने के लिए कोई समझदार आदमी तैयार नहीं होगा। यहाँ यहाँ मैं आपको एक अमूल्य सलाह देना चाहता हूँ कि आप अपनी सुपुत्री का विवाह किसी ऐसे वर के साथ करें जो मरियल हो, दब्बू हो और आपकी सुपुत्री का फरमाबदार बन सके। इस हालत में अपने पति की और अपनी रक्षा करने के लिए आपकी सुपुत्री अपने पटा बनेठी के हाथों का सार्थक उपयोग कर सकेगी। आपका चरण सेवक।
कथा सुधा में आज आपने सुनी भगवती चरण वर्मा लिखित हास्य कहानी पटा बनेठी। इस कहानी में भाग लेने वाले कलाकार जी श्याम, रेणु चतुर्वेदी, जुबैर खान, नेहा शर्मा। प्रस्तुतकर्ता अनुश्री पाठक। परिकल्पना एवं निर्देशन रेणु चतुर्वेदी।